ऐसे डॉक्टर ने कोई ये वाली स्टेटमेंट दी है तो गवर्नर साहब, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब, पहला एक्शन ऐसे ही काली भेड़ों पे लें। हम मांग रहे थे तो ये दे नहीं रहे थे, तो क्या मतलब बनता है वो तो डुल्लू का आज ये कहना कि वो ये कह रहा है कि भाई हम जितने हैं उतने की ज़रूरत है।
ये ये इंत,
अगर होती तो वो साथ नहीं मरते फिर जिनको ज़रूरत थी।
लेकिन ये इंत,
आपके पास अगर 200 हैं तो 200 लगाओ ना वहाँ पे, आप क्यों नहीं लगा रहे हो जहाँ बेड्स हैं?
वो इंतज़ार कर रहे हैं ज...
लोग कल सात लोग मरे हैं और वो उनका यही रोना था, वो टीवी में आ रहा है, जगह जगह वायरल हो रही है उनकी वीडियो के भाई हम ऑक्सीजन के और वेंटिलेटर के घाटे में वहाँ पे मर गए हैं। जनाब जम्मू में आए, आप खुद दौरा करें, आपको आए हुए आज तीन चार महीने हो चले हैं, लेकिन आपने हेल्थ की तरफ आपका आज का आज तक आपका दौरा नहीं लगा है। जनाब कार्टून डाल रहा था कि यहाँ से जिंदा कैसे वापस लौटा जाए, आपको ये किताब पढ़नी पड़ेगी कि मेडिकल कॉलेज जम्मू से जिंदा कैसे लौटा जाए। डॉक्टर को सस्पेंड किया है डॉक्टर दीपक को, एक हफ्ते के लिए वो डेपुटेशन पे गया था, उसको तो बलि का बकरा बना दिया। फिर सवेरे दस आदमियों की लाइन लगी है, जिसको नहीं भी है उसको भी कोरोना हो जाएगा उस टेस्ट कराने के चक्कर में। मतलब जितने मतलब that means he does not know the exact figure, he is lying basically to the press and lying to the public.
नमस्कार, the publish में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं वरुण शर्मा। इस समय पूरी दुनिया कोरोना जैसी महामारी से जंग लड़ रही है और जम्मू कश्मीर की अगर बात करें तो जम्मू कश्मीर में भी मौतों का सिलसिला लगातार जारी है। और अगर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की अगर बात करें तो इसे जम्मू संभाग का सबसे बड़ा अस्पताल कहा जाता है। और कोरोना वायरस की अगर बात करें, जब कोरोना वायरस की जम्मू कश्मीर में शुरुआत हुई थी तो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज को कोविड अस्पताल बना दिया गया था। लेकिन आज हालत यहाँ तक आ गई है कि आम जनता आज गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जाने से डरती है। और राजनेताओं की बात करें चाहे डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज की बात करें तो अगर उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आती है तो वो अपना इलाज करवाने के लिए निजी अस्पताल का रुख करते हैं, ना कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज का। तो अगर यही नेता, अगर यही लोग अपना इलाज गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में नहीं करवाएंगे तो फिर आम जनता को क्यों भेजा जा रहा है वहाँ पर? इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पॉलिटिकल लीडर टी एस टोनी साहब। टोनी साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपका पहला सवाल आपसे मैं ये कहना चा, पूछना चाहूँगा कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू संभाग का सबसे बड़ा अस्पताल है, लेकिन आम जनता आज डरती है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जाने से। आप किस तरह से देखते हैं इसे?
नमस्कार, मैं वरुण, मैं आपको ये बता दूं कि आज के हालात जो ये हैं, हम जब से गवर्नर साहब, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब आए हैं, हमारी उम्मीद थी कि नए लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब आए हैं और ये आ, आते ही एक लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को शेकअप करेंगे, हटाएंगे इन कुछ लोगों को। कुछ लोग यहाँ पर वैसे ही दकियानूसी उनकी जो।
एडमिनिस्ट्रेशन है वही चल रही है। मैं अपील करूंगा जनाब, आप जल्द से जल्द पहले जम्मू का आप आ, ये एडमिनिस्ट्रेशन को शेकअप करें ताकि लोगों को डर हो कि भाई अगर हमारी गलती है तो हमें पनिश भी किया जाएगा। यहाँ पे जनाब जब तो लॉकडाउन की ज़रूरत थी तब किया नहीं, और जब किया अब ज़रूरत है तो अब हो नहीं रहा। और यहाँ कुछ चीज़ें ऐसी हैं, आप मैं मैं यहाँ मैं आपको मैं मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपने मुझे पूछा कहाँ हूँ, मैं यहाँ ब्लड बैंक शालामार में आया था क्योंकि जो ब्लड का डोनर था, मेरी सिस्टर जो है उसको ब्लड चाहिए था, तो मैं उसके लिए जो ब्लड डोनर लिया गया है वो मेडिकल कॉलेज जाने से नहीं कहता, मैं मेडिकल कॉलेज में जाके डोनेट नहीं करूँगा। और मैं एक बात की तारीफ़ करूँगा, चाहे जो मर्जी कर लें, आपको एक सैंपल है, एक एग्जाम्पल है, ये जो शालामार एसएमजीएस में जो मेडिकल जो ब्लड डोनेशन है वो एक एग्जाम्पल है कि आग अगर आप आ, सही मायने में देखें तो मैं समझता हूँ कि साफ़ सुथरा है। और डोनर यहाँ, वो कहता मैं यहाँ जाऊँगा जी, और मैं यहाँ आना पड़ा मुझे डोनेट कराने के लिए। और मैं आ, ये चाहूँगा कि जनाब अगर आपको लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से अपील है, अगर आप यहाँ पे एडवाइज़र भेज रहे हैं, आप वहाँ पे कमिश्नर सेक्रेटरी भेज रहे हैं, आप जनाब जम्मू में आएँ, आप खुद दौरा करें। आपको आए हुए आज तीन चार महीने हो चले हैं, लेकिन आपने हेल्थ की तरफ आपका आज का आज तक आपका दौरा नहीं लगा है जनाब जम्मू में खासकर। और जम्मू में ये मेडिकल कॉलेज जो है ये एक आ, सेंटर बन गया है, जैसे कि यहाँ से वो कल कोई कार्टून डाल रहा था कि यहाँ से ज़िंदा कैसे वापस लौटा जाए। आपको ये किताब पढ़नी पड़ेगी कि मेडिकल कॉलेज जम्मू से ज़िंदा कैसे लौटा जाए। तो जनाब ये मजाक बन गया है, वहाँ पे लॉबी बन गई है डॉक्टरों की। आपने थोड़े दिन पहले एक डॉक्टर को सस्पेंड किया है, डॉक्टर दीपक को, एक हफ्ते के लिए वो डेपुटेशन पे गया था, उसको तो बलि का बकरा बना दिया। फिर आप फिर सस्पेंड करना है जो वहाँ से दो चार चार दस दस महीने से बैठे हैं, आप फिर यहाँ उनको करो, क्यों उसको सस्पेंड किया आपने? वो तो वो तो बलि का बकरा बना। आपका उसकी कारकर्दगी देखनी है तो उसका वो आपने सुपर स्पेशलिटी से लाया, उसको वहाँ जाके देखे, पेशेंट से वहाँ से पूछें, एन एक्सीलेंट मैन, लेकिन बट आप बलि का बकरा बनाने के लिए उसको वहाँ लाया गया। एक हफ्ते की ड्यूटी के लिए आया था, आपने आप without going into details you are suspending people. ये नहीं है था। आप उन लोगों को चेंज करें ना जो लोग यहाँ से बरसों से बैठे हुए हैं, आप चेंज करें, उनसे शेकअप करें पूरी एडमिनिस्ट्रेशन, चाहे वो मेडिकल है चाहे वो सिविल है। जनाब आपको पूरा सख्ती से इसमें काम करना पड़ेगा और बड़ा दिन रात करके। ये नहीं है हम ये दौरा एक एक दौरा हम नहीं चाहते हैं मेडिकल कॉलेज में ना, पूरा उस दिन पूरी हॉस्पिटल डॉक्टर सारे कमिश्नर सेक्रेटरी या एडवाइज़र के साथ चले जाते हैं, उस दिन और ज़्यादा बुरा बेड़ा गर्क हो जाता है। मैं आपको एक नाम देता हूँ, छियासी नंबर बेड है, वार्ड नंबर छः में कोरोना पेशेंट है, वो कल से रो रहा था, उसका हस्बैंड विजय कुमार है, लड़की का नाम मुझे भूल गया, वो आर एस पुरा सेक्टर से आया। वो कल से वो कह रहा है कि जी मेरी बीवी को दवाई नहीं दी गई, मैं आज सवेर से एडमिट हूँ, तो शाम हो गई है और डॉक्टर कह रहे हैं आधे घंटे बाद, आधे घंटे बाद कोई जा नहीं रहा। तो जनाब आपको अगर करना है कुछ तो बराए मेहरबानी लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब, आप हमको कोई राहत पैकेज नहीं चाहिए। वो वो जो राहत पैकेज आ रहे हैं हमें भी पता है वो कागज़ों में है और कागज ज़मीनी हकीकत में कभी किसी को नहीं मिलेंगे। हमको राहत देनी है तो मेडिकल कॉलेज में आके दें राहत। हमको राहत देनी है तो हमारे मेडिकल फैसिलिटीज़ इंप्रूव कर दें जो कोरोना से लड़ रही हैं इस वक्त। आप रैपिड टेस्ट जो करवा रहे हैं, आप क्यों नहीं ये रैपिड टेस्ट जो है ये प्राइवेट मेडिकल नर्सिंग होम्स को इनको खुलवाते क्यों नहीं? ये जब कमाई के सीज़न आएगा ये सारे खोल के बैठ जाएंगे। आज दो जब, ताकि वहाँ पे उनको भी कोरोना सेंटर बनाओ, उनके पास दो वो रैपिड जो हॉस्पिटल चल रहे हैं उनको दो, ताकि कोई <coughs> इमरजेंसी में जाए तो वहाँ पे वो रैपिड टेस्ट करके अपना जा सके। आपने वो रैपिड टेस्ट चंद लोगों को दे दिए हैं, चंद इदारों में रख दिए हैं, इसको तो मार्केट में अवेलेबल होना चाहिए रैपिड टेस्ट को, ताकि लोग जाके मार्केट में जाके अवेलेबल कराएं। उनके जगह जगह सेंटर होने चाहिए, रात को ट्वेंटी फोर सेवन उनका सेंटर होना चाहिए, जब मर्जी जाए चेक कराए। सवेरे दस आदमियों की लाइन लगी है, जिसको नहीं भी है उसको भी कोरोना हो जाएगा उस टेस्ट कराने के चक्कर में।
टोनी साहब, आज अतुल डुल्लू जी ने गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज का दौरा किया और तमाम जो जीएमसी प्रशासन है उन्होंने दौरा किया था। जब मैंने उनसे सवाल किया तो उन्होंने कहा कि सब कुछ ठीक चल रहा है। जब वेंटिलेटर पर सवाल किया गया कि 200 से ज़्यादा वेंटिलेटर जो है वो जीएमसी में उपलब्ध हैं, लेकिन उनका साफ तौर से कहना है कि जितनों की ज़रूरत है उतने फंक्शनल हैं।
मैं कहता हूँ आप पूछो कि कितने फंक्शनल हैं।
उन्होंने बोला कि जितने की
जितने मतलब जितने मतलब that means he does not know the exact figure, he is lying basically to the press and lying to the public. आपके पास अगर 200 हैं तो 200 लगाओ ना वहाँ पे, आप क्यों नहीं लगा रहे हो जहाँ बेड्स हैं?
इंतजार कर रहे हैं।
कल सात लोग मरे हैं और वो उनका यही रोना था, वो टीवी में आ रहा है, जगह जगह वायरल हो रही है उनकी वीडियो के भाई हम ऑक्सीजन के और वेंटिलेटर के घाटे में वहाँ पे मर गए हैं, हम मांग रहे थे तो ये दे नहीं रहे थे। तो क्या मतलब बनता है वो अतुल डुल्लू का आज ये कहना कि वो ये कह रहा है कि भाई हम जितने हैं उतने की ज़रूरत है, अगर होती तो वो साथ नहीं मरते फिर जिनको ज़रूरत थी।
ये इंतज़ार कर रहे हैं कि पेशेंट आएंगे तब हम इसको फंक्शनल करेंगे।
ये एक्चुअली ये है, ये ढांचा डे टू डे बेसिस पे शिफ्ट कर रहा है, ये कोई लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी बना के काम नहीं कर रहा है। मैं चाहता हूं कि जनाब यहाँ के यहाँ ये जितने भी आपके कमिश्नर सेक्रेटरी से लेके हेल्थ में जितना सिस्टम है, इस ढांचे को ओवरऑल कर लें और इसमें कोई ऐसा आदमी लाए जो वाइब्रेंट हो, जो आगे जिसको जील हो लोगों के साथ काम करने की, उनको लाएं। कोई ऐसा आदमी हो ना जिसको जो ये आगे ढांचा ठीक करे दिन में। लाएं सिमरनजीत सिंह को, उसने as a deputy commissioner wonderful काम किया है।
लाएं उसको कमिश्नर हेल्थ दो, ऐसे लोगों को लाएं जो काम करना चाहते हैं। आप ला रहे हैं उन लोगों को जो सोए पड़े हैं, जो ये जवाब नहीं दे सकते हैं कि कितने वेंटिलेटर काम कर रहे हैं और कितने उनके पास हैं और कितने एक्चुअली इंस्टॉल्ड हैं। हाँ, जितनों की ज़रूरत है उतने हैं। What do you mean by this lame and lazy excuse? You must come out with clear figures. This is the number of uh, ventilators that we are available with. This is functional and this is uh, being installed. आपके पास है ही कुछ फिगर नहीं है। ऐसे आप लोगों को आंखों में धूल झोंकने के लिए ये जो टूर करवा रहे हैं, चाहे वो भटनागर साहब आए तो चाहे वो आए डुल्लू साहब, उनका कोई फ़ायदा नहीं हुआ यहाँ आने का, सवाए इसका कि उन्होंने डॉक्टरों को एंगेज किया और जो लोग इलाज करना था, जिनका होना था, उनका भी नहीं हुआ। हम चाहते हैं कि जिस दिन वो आएँ, सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन के दो डॉक्टर उनके साथ जाएं, ये उनकी भीड़ भड़क्का ना जाए, उनके साथ एक डॉक्टर जाए, प्रिंसिपल मेडिकल कॉलेज जाए, कोई सुपरिटेंडेंट चला जाए, लेकिन बाकी डॉक्टर्स ऑन जॉब रहें। जनाब, वहाँ पे वो ढेर आप पूरा स्टाफ, पूरी दुनिया इकट्ठी करके आप वहाँ पे हो गए और चले गए। आपने उन स्टाफ नर्सों का जो लोग कोरोना पॉजिटिव है उनको, वो खुद कई जगह प्राइवेटली बोल रही हैं कि हमारे पास वो है नहीं है, पूरा सिस्टम नहीं है, फंक्शनल नहीं है, क्या कहाँ यहाँ करने क्या आ रहे हो? Director medical, director health services बीमार हो रही हैं, वो जा रही हैं नारायणा इलाज कराने। सीनियर जितने भी नेता कोरोना पॉजिटिव आए तो वो वहाँ गए। भाई, हर एक आदमी को जान की अपनी प्यारी है। अगर आपको प्यारी है, आप खुद वहाँ नारायणा अफोर्ड कर सकते हैं, गवर्नमेंट का वो इलाज है, तो बाकी भी जीना चाहते हैं, आप उनको भी वहाँ पे, यहाँ वही फैसिलिटी यहाँ प्रोवाइड कर दें। कौन सी नारायणा में कोई इसकी अभी तक तो ड्रग तो आई नहीं है, दवाई तो है नहीं ना कोई, जो यहाँ दे रहे हो वही वहाँ दे रहे हो, लेकिन सिर्फ यहाँ पे सफाई नहीं है, यहाँ पे वो कमिटमेंट नहीं है, यहाँ पे वो कोई नौकरी से किसी को निकाल नहीं सकता, तो लेम एक्सक्यूजेस के साथ लोग बैठे हुए हैं। आज उन लोगों को, उन डॉक्टरों को, उन सिस्टम को झंझोड़ने की ज़रूरत है जो काम नहीं कर रहे हैं। आज ये हो रहा है कि मैनेज हो रही हैं रिपोर्ट्स कि मुझे वो एसिम्टोमेटिक कर दो, तो वो रिपोर्ट मैनेज करके तो डॉक्टर और कई लोग, कई एडमिनिस्ट्रेशन के अधिकारी घर बैठे हुए हैं, वो झूठी रिपोर्टें लेके बैठे हुए हैं। असल में वो कोरोना पॉजिटिव या ये है ही नहीं है, वो सिर्फ बचने के लिए इस हालात से बैठे हुए हैं।
एक डॉक्टर साहब, सवाल ये भी निकल के सामने आता है, जबकि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में कहा जा रहा है कि सबसे बेस्ट अस्पताल है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, तो जब राजनेता, बड़े बड़े नेता, भाजपा के नेता, जितने भी नेता थे, उन्होंने रुख किया नारायणा अस्पताल का। और जब मेडिकल हेल्थ सर्विसेज, जब जो डायरेक्टर हेल्थ एंड सर्विसेज, जब उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आती है तो वो भी जीएमसी नहीं जाते, वो नारायणा जाते हैं। तो फिर आम जनता को क्यों कहा जा रहा है कि आप अपना इलाज यहाँ पर करवाएं?
मैं, हमारी अपील है लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब, एक बार आप आएँ, आप आके सीधे मेडिकल कॉलेज मत जाएं, आप एक बार आके जम्मू की पब्लिक से तो मिलें। आप कश्मीर वालों से मिलिए होंगे, आप सबसे मिलिए होंगे, लेकिन जिनके लिए आप आए, जहाँ हेल्थ सर्विसेज ख़राब हैं, जहाँ सिस्टम ख़राब है, आप वहाँ आज तक आपने दौरा नहीं किया। हम आपको बेनती कर करके थक गए हैं। आपने फेसबुक के तरीके से और वीडियो के माध्यम से कितनी बार कर दिया है। पीएमओ को कह रहे हैं कि आप यहाँ पर आएँ, जम्मू के लोगों से एक बार संवाद तो करें। दस, बीस, पचास जो लोग बुलाने हैं आप बुलाएं, आके हमारी मुश्किलें पूछे तो सही। बस जी, ऐसे ही झूठे और खोखले नारों से हम ये कर दें वो कर रहे हैं, ऐसे बात नहीं चलेगी आप। और लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब, हम आपसे फिर विनम्र प्रार्थना कर रहे हैं, हमारी हमने जितना सुना आपके बारे में यही सुना कि आप एक कर्मठ नेता हैं। आप जहां से आए हैं वहां से जो हमारे दोस्त जानकारी में देते हैं वो कहते हैं कि बड़े जुझारू आदमी हैं, बड़ा काम करने वाले लोग हैं, लेकिन I am very sorry, आप हमारी अपील पर अभी तक जम्मू नहीं आए हैं। हमारी अपील ये है, एक बार जम्मू आए, मुझे भी एक बार निमंत्रण दे दें। मैं मैं चाहूँगा कि मुझे निमंत्रण दें, और कोई शायद आपका यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन का लिहाज करके बोले, लेकिन मैं चाहूँगा कि जम्मू की एडमिनिस्ट्रेशन जितनी है वो सारी की सारी बदल दी जानी चाहिए, चाहे वो सिविल किया, चाहे वो आ, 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 आपकी मेडिकल किया, वो सारी की सारी प्रणाली बदल दें तो आपको रिजल्ट नज़र आना शुरू हो जाएगा, नहीं तो आपको रिजल्ट ज़ीरो मिलेगा।
साहब, मेरा आखिरी सवाल आपसे ये रहेगा, डॉक्टरों को भगवान का दूसरा रूप माना जाता है और डॉक्टरों को इस समय फ्रंट लाइन कोरोना वॉरियर कहा जा रहा है, लेकिन कुछ दिनों से एक डॉक्टर है जो पीजी कर रहे हैं गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में, प्रैक्टिस वहाँ पे कर रहे हैं, उनका एक मैसेज एक वायरल हो रहा है फेसबुक पर, उनका एक कमेंट वायरल हो रहा है कि कोरोना वायरस के जो मरीज़ हैं उनको ऑक्सीजन की जगह कार्बन मोनोऑक्साइड दे देना चाहिए, यानी कि जहर दे देना चाहिए। अगर डॉक्टर इस तरह का कमेंट करेंगे तो आम जनता क्यों जाएगी यहाँ पर, और ऐसे डॉक्टरों पर किस तरह की कार्रवाई होनी चाहिए?
मैं कह रहा हूँ, अगर किसी ऐसे डॉक्टर ने कोई ये वाली स्टेटमेंट दी है तो गवर्नर साहब, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब, पहला एक्शन ऐसे ही काली भेड़ों पे लें जो पूरी डॉक्टर फर्टर्निटी को बदनाम कर रही हैं। कोई डॉक्टर, एक डॉक्टर के कारण पूरे डॉक्टर फर्टर्निटी को बदनाम नहीं किया जा सकता। Doctors are next to God, they will remain next to God. But लोगों को भी ये एक चाहिए कि एक अगर आप रिस्पेक्ट से बात करोगे, प्यार से बात करोगे, तो मैं यंगर जनरेशन जो डॉक्टर्स की है उनको मैं ये नहीं समझता कि वो आ, ऐसा आपसे मिसबिहेव करेगी। अगर कोई है तो he should be severely punish that he becomes, ये एग्जाम्पल बन जाए कि बाकी लोगों को ऐसा नहीं करना है।
जी बहुत बहुत शुक्रिया टोन साहब से बातचीत करने के लिए। तो लगातार जीएमसी प्रशासन और जीएमसी पर भी सवाल उठ रहे हैं कि आखिरकार आम जनता गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में आखिरकार जाए तो जाए क्यों, और एक डर सा पैदा हो गया है कि अगर कोई नॉर्मल बीमार भी पड़ता है तो वह भी कतराता है कि जीएमसी कॉलेज अगर हम गए तो हमारी रिपोर्ट ये पॉजिटिव कर देंगे और शायद हम कभी घर वापस भी ना जा पाएँ। तो इस तरह की जो शिकायतें हैं इसे दूर करना पड़ेगा। जब तक बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े राजनेता, वीवीआईपीस जब अपना ट्रीटमेंट गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में नहीं करवाएंगे तब तक आप आम जनता का विश्वास नहीं जीत सकते। तो फिलहाल अगले अपडेट के लिए बने रहें the publish के साथ। धन्यवाद।